So hello everyone, this is Barsha and welcome back to Master Mind. तो गाइज लास्ट वीडियो में तुम्हें से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि Radioactivity के ऊपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में यहाँ पर हम लोग जल्दी जल्दी जितना भी क्वेश्चंस है तुम्हारा Mcqs प्लस थ्योरी क्वेश्चंस जो भी है सब कुछ हम लोग इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। और देखो यहाँ पर डेफिनेटली वीडियो काफ़ी लेंदी होने वाला है, तो इसलिए हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, जो भी क्वेश्चन है हम लोग यहाँ पर देखो आंसर्स ऑलरेडी है और तुम्हारा जितना भी इंपॉर्टेंट PYQs है सारा कुछ इसके अंदर इंक्लूडेड है। तो मेक श्योर करना कि जो भी क्वेश्चन है एक बार गो थ्रू कर लेना। सिमिलर टाइप्स का क्वेश्चन तुम्हें यहाँ पर Radioactivity से एग्जाम में मिलने वाला है Physics के लिए, और टाइम भी कम है तो अच्छे से देख लो। यहाँ पर तुम्हारा जो भी क्वेश्चन है ऊपर ऊपर से हम लोग डिस्कस करेंगे, एक बार तुम आंसर्स गो थ्रू कर लेना because already mentioned है। यहाँ पर देख लो पहला question, nuclear radiation which gets deflected towards negatively charge, ये तुम्हारा अल्फा है, हमने पहले भी Mcqs में डिस्कस किया है। फिर atomic number of an element direct तुम्हारा डेफिनेशन है, तो यहाँ पर तुम्हारा होना चाहिए number of protons in the nucleus. फिर नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मास नंबर। मास नंबर क्या होता है? मास नंबर होता है तुम्हारा total number of protons and neutrons in the nucleus is known as mass number. फिर यहाँ पर तुम्हारा नेक्स्ट है, यहाँ पर देखो सबका मास है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन का मास एक बार गो थ्रू करना। राइट ऑप्शन बी है, तो तुम यहाँ पर बी का एक बार देख लेना, ये तुम्हारा पहला जो है इलेक्ट्रॉन का मास है। फिर एक बार जस्ट गो थ्रू कर लेना, अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो तुम कर सको Mcqs में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, which of the following, just wait, which of the following are the radioactive elements. यहाँ पर सारा ही तुम्हारा thorium, actinium, plutonium, uranium, polonium, radium सब कुछ यहाँ पर रेडियो एक्टिव है, सो ऑल ऑफ द अबव होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स में एमिट थ्री टाइप्स, तो कौन कौन सा, alpha, beta and gamma radiations होता है। यहाँ पर तुम्हारा जो राइट स्टेटमेंट है, ये दो स्टेटमेंट रीड कर लेना, तुम्हारा यहाँ पर राइट स्टेटमेंट कौन सा है इधर तुम रीड कर सकते हो। यहाँ पर तुम्हारा राइट स्टेटमेंट लिखा हुआ है, नंबर सी है, alpha radiation is positively charged, beta radiation is negatively charge and gamma is neutral. ये तुम सभी को पता है, आई होप पता होना चाहिए सबको। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following it is true. तो यहाँ पर तुम्हारा क्या होता है, ट्रू कौन सा होगा, here none of the above क्यों ट्रू है, बिकॉज यहाँ पर बोला गया है कि सबका सेम पेनिट्रेटिंग पावर होता है, नहीं सबका अलग होता है। अल्फा हैज़ द हाईएस्ट, यहाँ sorry gamma has the highest, यहाँ पर लिखा है अल्फा तो ये गलत हो जाएगा, बीटा गलत हो जाएगा, यहाँ पर gamma radiation has the highest penetrating power. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है question eight, the radiation with maximum penetrating power gamma होता है, अभी हमने तुरंत डिस्कस किया था ऊपर। फिर यहाँ पर देखो एक यहाँ पर तुम्हारा दिया हुआ है, इसको कंप्लीट करना है। तो यहाँ पर कौन सा एमिशन हो रहा है, यहाँ पर तुम्हारा बीटा एमिशन हो रहा है, बिकॉज यहाँ पर माइनस वन तुम देख सकते हो, एक यहाँ पर न्यूट्रल है जीरो, तो यहाँ पर तुम्हारा राइट ऑप्शन इसका ए होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following are nucleons. तो तुम्हारा प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स को हम लोग न्यूक्लियॉन्स बोलेंगे, तो यहाँ पर बोथ बी एंड सी होगा।
फिर यहाँ पर नेक्स्ट है तुम्हारा इलेवन इलेवन का यहाँ पर बोला गया है, ये दिया हुआ है, यहाँ पर तुम्हारा प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स निकालना है। प्रोटॉन्स देखो जो नीचे वाला रहता है ये एटॉमिक नंबर होता है, नंबर जो सिक्स दिया हुआ है, यहाँ पर जो सिक्स दिया है ये तुम्हारा एटॉमिक नंबर है, और एटॉमिक नंबर और नंबर ऑफ प्रोटॉन्स दोनों इक्वल होता है। तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स ये तुम्हारा पी सिक्स हो गया, और न्यूट्रॉन्स निकालने के लिए हम लोग ये दोनों को माइनस कर देंगे, फोर्टीन माइनस सिक्स कर देंगे तो तुम्हारा यहाँ पर एट आएगा। तो यहाँ पर तुम्हारा six and eight option number C में है, तो ऑप्शन सी राइट होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is most harmful. देखो सब कुछ ही हार्मफुल है, लेकिन जो गामा रेडिएशन होता है सबसे ज़्यादा हार्मफुल होता है। फिर material use for safety from radioactive radiation, it is lead, so option B is right, lead होता है। फिर नेक्स्ट है यहाँ पर तुम्हारा मैलिग्नेंट ट्यूमर वाला क्वेश्चन हमने पहले भी डिस्कस किया है Mcqs में, तो ये तुम्हारा थोर, थोरियम नहीं सॉरी कोबाल्ट होगा, और वैल्यू देख लेना इसका, मास नंबर एटॉमिक नंबर। फिर नेक्स्ट इसका तुम्हारा जीरो मास कौन सा रेडिएशन में होता है, गामा में, तो याद रखना। फिर क्वेश्चंस देखो, what are isobars, examples of isobars देख लेना, आंसर ऑलरेडी यहाँ पर मेंशन्ड है, एक बार जस्ट गो थ्रू कर सकते हो तुम। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पर टू प्रॉपर्टीज सबका ही देख लेना, तुम्हारा टू प्रॉपर्टीज ऑफ अल्फा बोला है, बीटा एंड गामा का भी देख लेना, इंपॉर्टेंट है। प्रिकॉशंस इंपॉर्टेंट है, precautions that should be taken while handling radioactive substances. Then यहाँ पर लीस्ट पेनिट्रेटिंग पावर अल्फा का होता है, हाईएस्ट गामा का होता है, याद रखना। Uses of radioactive isotopes, radio isotopes, तो तुम यहाँ पर लिख सकते हो, एक यूज यहाँ पर मेंशन्ड है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है why is, why is radioactivity considered to be nuclear phenomena, reason यहाँ पर तुम देख सकते हो। This is so because during radioactivity the change occurs in the nucleus, so this is why it is known as, it is a nuclear phenomena because वो न्यूक्लियस में होता है। बोर्ड का क्वेश्चन है, पहले भी आया है, पी वाई क्यू उसके अंदर है, तो एक बार गो थ्रू करना। फिर यहाँ पर देखो तुम्हारा यहाँ पर दोनों दिखाना है, two types of radioactivity, radioactive decay दिखाना है, तो अल्फा और बीटा एमिशन तुम दिखा सकते हो। अल्फा में क्या होता है, ए, अल्फा में एक में माइनस फोर होता है, एक में माइनस टू होता है, और बीटा में एक में यहाँ पर, अ, प्लस वन होता है, एक में यहाँ पर ज़ीरो होता है। तो यहाँ पर एमिशन देखो इक्वेशन दिया हुआ है, इसको लर्न कर लेना, देख लेना, तुम्हें पता होगा आई होप। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है ये वाला, यहाँ पर तुम्हें सिंपली यहाँ पर बताना है, एटॉमिक नंबर फाइंड आउट करना है एस का, तो यहाँ पर देखो आंसर दिया हुआ है, तुम एक बार गो थ्रू कर सकते हो। फिर मूविंग अहेड क्विकली, तो यहाँ पर तुम्हारा क्वेश्चन है, अ, ये can cause severe genetical disorder, तो ये तुम्हारा गामा होता है, गामा रेडिएशन में सीवियर जेनेटिकल डिसऑर्डर हमें कॉज कर सकता है। डिफ्लेक्टेड बाय इलेक्ट्रिक फील्ड, ये तुम्हारा अल्फा और बीटा दोनों ही होता है, तो गो थ्रू कर लेना। फिर नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन देखो, यहाँ पर एक दिया हुआ है, तुम्हें इसका क्या करना है, सिंपली यहाँ पर हमें क्या निकालना है, मास नंबर और एटॉमिक नंबर निकालना है। किसका, एक्स का निकालना है, इसका दिया हुआ है तो तुम्हें इसको रिवर्स वे में करना है। यहाँ पर फोर और टू जो होता है, यहाँ पर हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, उल्टा प्लस कर देंगे, माइनस नहीं करेंगे बिकॉज रिवर्स वे में जा रहे हैं। फिर यहाँ से इधर जाएंगे और फिर इधर से इधर जाएंगे, तो तुम्हारा यहाँ पर सिंपली वैल्यू आ जाएगा, तुम्हें यहाँ पर प्लस करना पड़ेगा बिकॉज अल्फा रेडिएशन दो दिख गया है, तो यहाँ पर ऐसे तो माइनस होता है लेकिन हम लोग रिवर्स कर रहे हैं तो यहाँ पर हम लोग प्लस करेंगे।
तो आई होप तुम्हें यहाँ पर समझ आ गया, एक बार देख लेना, तुम्हें समझ आ जाएगा, यहाँ पर सॉल्व किया हुआ है। फिर नेक्स्ट है यहाँ पर तुम्हारा next question, let's discuss quickly. तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, mixture of radioactive substances gives off three types of radiation. तो पहला क्वेश्चन है name the radiation which travels with the speed of light. तो ये तुम्हारा gamma radiation travels with the speed of light. तुम्हारे बुक में देखो एक चार्ट दिया हुआ है, यहाँ पर हाईएस्ट पेनिट्रेटिंग पावर किसका है, डिफ्लेक्टेड बाय इलेक्ट्रिक फील्ड, तो ये सारा तुम्हारा क्वेश्चंस वहाँ पर तुम्हें मिल जाएगा। वो अगर तुम टेबल कर लेते हो तो वो टेबल तुम्हें काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा, किसका हाईएस्ट पेनिट्रेटिंग पावर है, हाईएस्ट आयोनाइजिंग पावर है, सब कुछ मैंशनड है, तो गो थ्रू करना। तो radiation which has highest ionizing power, ये तुम्हारा अल्फा होता है। फिर नेक्स्ट है question eleven, just go through it. Eleven का देखो यहाँ पर दिया हुआ है ऑलरेडी सॉल्व, एक बार गो थ्रू करना, टू थाउजेंड इलेवन में आया था, जस्ट एक बार गो थ्रू कर लेना, प्रैक्टिस कर लेना। ये देखो ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको यहाँ पर हटा देना, मैं यहाँ पर जो जो इंपॉर्टेंट है वही बता रही हूँ। फिर यहाँ पर देखो which radiation produces maximum biological damage, तो यहाँ पर तुम्हारा ऑलरेडी पता है कि यहाँ पर सीवियर जो जेनेटिकल डिसऑर्डर करता है वही बायोलॉजिकल डैमेज करेगा, तो ये तुम्हारा गामा रेडिएशन होगा, दिस इज गामा। उसके बाद है what happens to the atomic number of an element when the radiation named by you in part one are emitted. तो यहाँ पर क्या होता है, no change in atomic mass number, atomic and mass number, because ये तुम्हारा न्यूट्रल रहता है, तो याद रखना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है a certain radioactive nucleus emits a particle that leaves its mass unchanged. तो ये तुम्हारा अनचेंज होगा, but it increases atomic number by one. By one कौन सा इंक्रीज होता है, एक में तुम्हारा प्लस वन इंक्रीज होता है, एक में जीरो रहता है, तुम्हारा बीटा एमिशन रहता है। तो यहाँ पर सिंपली बीटा है, उसका तुम्हें सिंबल लिखना है, तो बीटा का सिंबल ऐसा होता है, बीटा रेडिएशन का। अल्फा का भी तुम्हें पता होगा ऐसा रहता है, गामा का ऐसे रहता है, या फिर तुम ऐसे भी बना सकते हो, तो इस तरीके से करना पड़ेगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है ये वाला, how many alpha and beta particles are emitted. यहाँ पर देखो यूरेनियम एक यहाँ पर क्वेश्चन है, तो मैं यहाँ पर सिंपली कैलकुलेशन दिया हुआ है, एक बार गो थ्रू करना। फिर next question, question number sixteen देखो बैकग्राउंड ये देख लेना, possible sources of background radiation, एक इंटरनल सोर्स एक एक्सटर्नल सोर्स है, तुम एक बार गो थ्रू कर लेना, ये तुम्हारे बुक में भी है, what are background radiation, ये भी गो थ्रू करना, डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है। फिर क्वेश्चन क्या है, is it, next question, is it possible for a hydrogen H one one nucleus to emit an alpha particle, give a reason. So no, it is not possible, और रीजन भी दिया हुआ है because nucleus does not contain two protons and two neutrons, तो यहाँ पर आंसर भी दिया हुआ है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है तुम्हें industrial use of alpha beta and gamma radiation uses पढ़ लेना, तुम्हारा स्पेसिमेन क्वेश्चन पेपर का क्वेश्चन है। फिर व्हाट आर बैकग्राउंड रेडिएशंस, मैंने ऑलरेडी बोला कि तुम्हें गो थ्रू करना है और इसका सोर्सेज भी तुम्हें पता होना चाहिए। तो यहाँ पर देखो डेफिनेशन है, बुक से भी तुम रेफर कर सकते हो, आई होप कि सेम डेफिनेशन होगा। फिर यहाँ पर तुम ये भी देख सकते हो इक्वेशन ये लिखना है तुम्हें। तो सिंपली यहाँ पर अल्फा, अल्फा अगर यहाँ पर डीके हो रहा है तो ये तुम्हारा अल्फा एमिशन के वजह से यहाँ पर तुम देख सकते हो एक होगा फोर, एक होगा यहाँ पर टू, यहाँ पर सिंपली माइनस करना पड़ेगा फोर और टू को माइनस करना पड़ेगा, ये जो टू थर्टी एट है हम लोग करेंगे तो टू थर्टी फोर आ जाएगा, बिकॉज यहाँ पर हीलियम फोर और टू यहाँ पर एमिट होता है। फिर नेक्स्ट है यहाँ पर तुम्हारा ये वाला क्वेश्चन इसको भी गो थ्रू कर लेना, यहाँ पर आंसर मेंशनड है। Radioactivity does not depend on temperature. Next है तुम्हारा डिफाइन Radioactivity, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। डेफिनेटली जब तुम चैप्टर स्टार्ट करोगे तो ये जरूर तुम पढ़ोगे। तो यहाँ पर क्या है, it is the process of spontaneous disintegration of the atomic nuclei with the emission of particles from within the nuclei of atoms. Then यहाँ पर एक क्वेश्चन है, radioactive substance is oxidised, what change would you expect. यहाँ पर आंसर एक बार गो थ्रू करना। हम लोग जल्दी जल्दी देखो, क्वेश्चन स्किप नहीं कर रहे हैं, जस्ट हम लोग जल्दी जल्दी देख रहे हैं बिकॉज यहाँ पर तुम्हारा एग्जाम है तो तुम यहाँ पर अच्छे तरीके से गो थ्रू कर पाओ। वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगा अगर हम डिटेल में हर एक क्वेश्चन को यहाँ पर डिस्कस करें। फिर ये सब ईजी है, तुम्हारा किसका हाईएस्ट पेनिट्रेटिंग पावर होता है, आयोनाइजिंग पावर, और यहाँ पर बायोलॉजिकल, तुम्हें यहाँ पर क्या करना है, बायोलॉजिकल इफेक्ट। तुम्हें असेंडिंग ऑर्डर मतलब छोटा से बड़ा अरेंज करना है, तो यहाँ पर गो थ्रू कर लेना, तुम्हें पता भी होगा डेफिनेटली किसका highest penetrating power, ionising power किसका होता है। फिर नेक्स्ट यहाँ पर एक क्वेश्चन है, इसको गो थ्रू कर लेना, ये तुम्हारा डीके वाला क्वेश्चन, इसका सॉल्यूशन यहाँ पर है, तुम गो थ्रू कर लेना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग आगे बढ़ते हैं। फिर यहाँ पर भी देखो, ये तुम्हारा 2014 में आया है। जस्ट तुम अगर एक दो कर लोगे तो तुम्हारा यहाँ पर हो जाएगा। अगर तुम एक दो अच्छे से कर लेते हो, कॉन्सेप्ट को समझ जाते हो, तो फिर किसी भी टाइप का जरूरी नहीं है कि तुम्हें सारा ही कुछ करना है, तुम इसको छोड़ भी सकते हो। तुम यहाँ पर एक दो क्वेश्चन कर लोगे तो तुम्हें यहाँ पर कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हो गया कि कैसे हम यहाँ पर आंसर ला रहे हैं, कैसे एमिशन हो रहा है, तो तुम कोई भी क्वेश्चन हो तुम अच्छे से कर पाओगे। तो जरूरी नहीं है कि तुम्हें सारा ही क्वेश्चन करना है एमिशन वाला, दो तीन देख लेना, प्रैक्टिस कर लेना, अगर तुम्हारा आंसर राइट आ रहा है तो तुम कर पाओगे। फिर कुछ यहाँ से थ्योरी आता है, what is meant by radioactivity हमने ऑलरेडी देख लिया, स्पॉन्टेनियस डिसइंटीग्रेशन अभी हमने जस्ट डिस्कस किया था। न्यूक्लियर वेस्ट क्या होता है, न्यूक्लियर वेस्ट क्या होता है ये भी गो थ्रू कर लेना। It is the waste radioactive material which remains after the use of radioactive material. फिर यहाँ पर suggest one effective process for the safe disposal of nuclear waste, तो हम यहाँ पर कैसे इसको डिस्पोज कर सक-, कर सकते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर buried, they are usually buried in the specially deep constructed underground stores, तो ये देख लेना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, when does, when does the nucleus of an atom tend to be radioactive, तो यहाँ पर देख लो, when the atomic number is greater than 82 and imbalance of proton and neutron as compared to a normal stable atom, then it is said to be radioactive. Then यहाँ पर ये क्वेश्चन देख लेना, आंसर यहीं पर प्रोवाइडेड है, एक बार रीड कर लेना, हमारे दिमाग में रहेगा, तुम रीड कर लोगे तो। फिर यहाँ पर यूज़ और हार्मफुल इफेक्ट बताना है, एक यहाँ पर एडवांटेज मोस्टली यहाँ पर पूछा है एडवांटेज, और एक यहाँ पर हार्मफुल इफेक्ट मतलब डिसएडवांटेज ऑफ Radioactivity, तो तुम यहाँ पर लिख सकते हो देखकर। यहाँ पर हार्मफुल इफेक्ट क्या है, it causes skin cancer, eye disease, so it is not good, it is harmful. और यूज़ तुम क्या लिख सकते हो, it is used in the production of electricity in a nuclear reactor and carbon dating technique में भी यूज़ होता है for knowing the age of the fossils, carbon dating technique use होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, इसका क्वेश्चन देखो यहाँ पर सिंपली यहाँ पर डीके के बारे में पूछा गया है। तो यहाँ पर जो अल्फा पार्टिकल होता है उसमें ये डीके होता है, बीटा में ये डीके होता है, जस्ट एक बार गो थ्रू कर लेना। फिर यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन, Now question number ten यहाँ पर देखो क्या है, Complete the diagram by drawing the deflection. ये तुम्हारा 2015 में आया है, तो यहाँ पर देखो तुम्हारा एक डायग्राम, तो ये डायग्राम है, गो थ्रू कर लेना। फिर यहाँ पर देखो 2007 का क्वेश्चन है, तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको हम लोग यहाँ पर हटा रहे हैं। तुम्हें सिंपली ये वाला क्वेश्चन देख लेना है, यहाँ से ये देख लेना है, ये तुम्हारा आइसोबार है, name given to element with the same mass number and different atomic number, isobar होता है। और ये देख लेना व्हाट कंडीशंस, तो कंडीशंस देखो यहाँ पर ऑलरेडी लिखा हुआ है, तुम गो थ्रू कर सकते हो। फिर देखो यहाँ पर एक क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन गो थ्रू कर लेना, ये 2018 का क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन रीड कर लेना। तो ये तुम्हारा डायग्राम है, इसके बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस है, तुम लोग एक बार वीडियो पॉज करके देख लेना। यहाँ पर देखो मैं यहाँ पर सॉल्यूशंस भी दिखा देती हूँ, तुम ये सॉल्यूशंस है देख सकते हो, 2018 का क्वेश्चन है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन 2020 का क्वेश्चन है, ये भी एक बार गो थ्रू करना, नंबर 9 वाला क्वेश्चन। और आंसर देखो यहाँ पर है, ये पर्टिकुलर आंसर है वो क्वेश्चन का, तो एक बार देख लेना। तो ये हमने देखो कुछ important questions and P Y Qs discuss किया, Mcqs भी डिस्कस किया हमने, प्लस यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरी क्वेश्चंस है, पी वाई क्यूज़ है। काफ़ी कम टाइम बच गया है अब यहाँ पर, तो अच्छे से कर लो। I hope कि तुम्हारा यहाँ पर अच्छे से प्रिपरेशंस हो गया होगा फिजिक्स का स्टार्टिंग का चैप्टर्स। ये लास्ट चैप्टर था Radioactivity जिसका कि हमने डिस्कस किया। अब देखो सारे चैप्टर्स के ऊपर तो पॉसिबल नहीं है, नेक्स्ट वीडियो तुम कौन से चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड Mcqs हम लोग डिस्कस करें, तुम कौन सा चाहते हो ये चीज़ तुम लोग मुझे नीचे कमेंट करके बताओ, उसी का वीडियो जो कि यहाँ पर ज़्यादातर कमेंट आएगा जो चैप्टर का, उसके ऊपर हम नेक्स्ट वीडियो डिस्कस करने वाले हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड Mcqs। तो तुम लोग मुझे नीचे कमेंट करके बताना। और इसके लिए देखो यहाँ पर ये चैप्टर से एक टेबल जरूर गो थ्रू करना तुम्हारे बुक में, किसका हाईएस्ट पेनिट्रेटिंग पावर है, किसका हाईएस्ट आयोनाइजिंग पावर है, कौन सा डिफ्लेक्टेड बाय, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, तो ये एक बार अल्फा बीटा एंड गामा का जरूर देख लेना। और इसके साथ साथ कुछ भी अगर तुम्हारा डाउट्स है तो तुम लोग डेफिनेटली तुम लोग मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। Thank you so much for watching.